नमस्कार, आप देख रहे हैं NewZ World India. मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं पांच मिनट में पच्चीस खबरों पर। America के वाशिंगटन में डोनाल्ड ट्रंप के समर्थकों ने किया हंगामा। संसद परिसर में किए गए बवाल में अब तक चार लोगों की मौत हो गई है। हिंसा को देखते हुए वाशिंगटन मेयर ने पंद्रह दिन की इमरजेंसी का किया ऐलान। सामाजिक स्थिति का आकलन करने के लिए सात से सत्रह जनवरी तक जिले स्तर पर बैठक शुरू कर दी गई है। इस बैठक के जरिए बीजेपी panchayat चुनाव के लिए मजबूत प्रत्याशियों की तलाश करेगी। कृषि कानूनों के खिलाफ आंदोलन जारी। किसान दिल्ली के चारों तरफ Tractor March उन्होंने निकाला है। उनका दावा है कि इस मार्च में साठ हजार Tractor शामिल। BCCI के प्रमुख Sourav Ganguly को कोलकाता के अस्पताल से मिली छुट्टी। अस्पताल से बाहर आने के बाद Saurav ने मीडिया को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि मैं ठीक हूं, जल्द वापसी करूंगा। Lucknow में सरेआम पूर्व ब्लॉक प्रमुख के पति Ajit singh की हत्या कर दी गई है। Ajit singh को बाहुबली Mukhtyar Ansari का करीबी माना जाता है। फिलहाल पुलिस शूटरों की तलाश में जुटी। Yamuna एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण ने Jewar Airport का झांसा देकर आम आदमी से ठगी कर रहे बिल्डरों पर बड़ी कार्रवाई की। एक्शन के चलते एक्सप्रेसवे के Tappal इलाके में बसाई जा रही कॉलोनी को ध्वस्त कर दिया। दिल्ली के तिलक नगर में बदमाशों ने दो पुलिसकर्मियों पर हमला कर दिया। घटना में एक पुलिसकर्मी घायल हो गया, जबकि दूसरे कांस्टेबल की पिस्टल छीनने की कोशिश भी की गई। वहीं सेल्फ डिफेंस में कांस्टेबल ने गोली चलाई, जिसमें बदमाश घायल। अलवर जिले में तैनात एक पुलिस उपाधीक्षक और एक कांस्टेबल को एंटी करप्शन ब्यूरो की टीम ने तीन लाख रुपए की रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया है। फिलहाल एसीबी आगे की कार्रवाई कर रही है। सोनीपत में एसटीएफ टीम ने सोलह साल से फरार चल रहे पच्चीस हजार रुपए के नामी बदमाश को किया गिरफ्तार, जिसके बाद पुलिस आरोपी से पूछताछ में जुटी। मुजफ्फरनगर में बदमाशों ने रिटायर्ड इंजीनियर के घर पर लाखों की डकैती को दिया अंजाम। बदमाश नकदी और लाखों के जेवरात लूट कर फरार। उत्तर प्रदेश के सहारनपुर में पुलिस ने एक गिरोह का किया पर्दाफाश। यह गिरोह कम ब्याज पर लोन देने का झांसा देकर लोगों से ठगी करता था। इस गिरोह के दो सदस्यों को पुलिस ने किया गिरफ्तार। पटना में पुलिस के चार कर्मियों को अवैध वसूली का वीडियो उनका वायरल हुआ था, जिसके बाद एसएसपी उपेंद्र शर्मा ने पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया। एसएसपी के निर्देश पर चारों पुलिसकर्मियों के खिलाफ केस भी दर्ज। दिल्ली पुलिस साइबर सेल ने सोशल मीडिया पर दोस्ती करने के बाद अश्लील वीडियो सार्वजनिक करने की धमकी देकर ऑनलाइन वसूली करने वाले एक गैंग के छह लोगों को राजस्थान से किया गिरफ्तार। और वहीं दिल्ली में एक व्यक्ति के साथ लिव इन में रह रही महिला की उसके दोस्त ने हत्या कर दी। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा और आरोपी की तलाश शुरू की। रांची में जूनियर पुलिस अधिकारी महिला कांस्टेबल के साथ बदसलूकी करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वह मौके पर ही पकड़ा गया, जिसके बाद एसपी ने पुलिसकर्मी को निलंबित किया। एटा में बीती रात पुरानी रंजिश को लेकर एक युवक की उसके घर से खींचकर गोली मारकर हत्या कर दी गई। हत्या के बाद हत्यारों ने फायरिंग करते हुए फरार हो गए। इसी दौरान पुलिस ने एक हत्यारोपी को किया गिरफ्तार। मुजफ्फरनगर जिले में एक ठेकेदार से ढाई हजार रुपए का बकाया मजदूरी मांगने पर ठेकेदार ने मजदूर की चाकू मारकर की हत्या। पुलिस ने ठेकेदार की तलाश शुरू की। प्रतापगढ़ में भारत चाइना बॉर्डर पर हार्ट अटैक से सेना के जवान की मौत हो गई। सुधाकर सिंह का पार्थिव शरीर उनके घर पहुंचा, जिसके बाद श्रद्धांजलि देने के लिए लोगों का तांता लगा।
अमृतसर में शास्त्री नगर में महिला डॉक्टर को बंधक बनाकर चार लुटेरों ने घर में रखे लाखों रुपए के सामान और जेवर सहित लूट कर फरार हो गए, जिसके बाद इलाके में सनसनी फैल गई। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर जांच शुरू की। एक्टर सोनू सूद की मुसीबतें बढ़ी। बीएमसी की नजर सोनू सूद के जुहू में स्थित छह मंजिला उस रिहायशी इमारत पर गई, जिसको लेकर कहा जा रहा है कि एक्टर ने इसे एक होटल में तब्दील कर दिया है। फिलहाल जांच पड़ताल जारी। अनुष्का शर्मा पति विराट कोहली संग अपनी घर की बालकनी में टाइम स्पेंड कर रही थी, जिसको एक फोटोग्राफर ने अपने कैमरे में कैप्चर कर लिया। उनकी ये तस्वीर सोशल मीडिया पर जमकर वायरल। टीम इंडिया के युवा विकेटकीपर ऋषभ पंत ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सिडनी टेस्ट के पहले दिन दो कैच छोड़ दिए, जिसके बाद फैंस ने उन्हें आड़े हाथों ले लिया और सोशल मीडिया पर जमकर गुस्सा निकाला। टीम इंडिया के तेज गेंदबाज मोहम्मद सिराज ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सिडनी क्रिकेट ग्राउंड पर खेले जा रहे तीसरे टेस्ट मैच से पहले राष्ट्रगान के समय इमोशनल हो गए, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। और वहीं देश में कोरोना संक्रमितों की संख्या एक करोड़ तीन लाख पचानवे हजार हो गई है। पिछले 24 घंटे में कोरोना के बीस हजार तीन सौ छियालीस नए मामले सामने आए। माघ मेला क्षेत्र में कोविड जांच शुरू करने के दूसरे दिन जांच में पुलिस लाइन मेला में तैनात 10 पुलिसकर्मियों में कोरोना संक्रमण की पुष्टि हुई, जिसके बाद हड़कंप मच गया। मरीजों को अस्पताल में किया भर्ती। फिलहाल 5 मिनट 25 खबरों में सिर्फ इतना ही। बने रहिए NewZ World India के साथ। नमस्कार।